Hi friends, welcome back to my channel. और आज हम बनाने जा रहे हैं Palak paneer. फ्रेंड्स, हम बिल्कुल easy तरीके से बनाएँगे, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने ले लिए Palak, 500 ग्राम Palak है, इसे हमने अच्छे तरीके से धो के बारीक बारीक कट कर लिया है। 250 ग्राम paneer, दो कटे हुए टमाटर, दो कटी हुई प्याज, तीन हरी मिर्च, हरी मिर्च आप कम ज़्यादा भी ले सकते हैं, लहसुन और अदरक। तो गैस पे हमने रख दिया है कढ़ाई, और मेरी कढ़ाई गर्म हो गई है तो इसमें हम डाल देंगे तेल। और इसमें हम डालेंगे एक बड़ी इलायची, एक छोटी इलायची, एक टुकड़ा दालचीनी का। तो इसमें हम डाल देंगे अपना लहसुन और अदरक। और हमारा लहसुन और अदरक जैसे ही ब्राउन हो जाएगा तो इसमें हम ऐड कर देंगे कटी हुई प्याज। इसे चला देंगे। और जब तक कि हमारी प्याज सॉफ्ट नहीं हो जाती है इसे हम भून लेंगे। तो देखिए दो मिनट बाद हमारी प्याज अच्छे तरीके से सॉफ्ट हो गई है। तो इसमें हम ऐड कर देंगे पाँच से सात काजू। और चला देंगे। तो अभी हम ऐड कर देंगे टमाटर और इसे चला देंगे। तो इसमें हम ऐड कर देंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और एक छोटी चम्मच नमक, या नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालें, और इसे मिक्स कर देंगे। तो देखिए जो हमारा टमाटर है वो अच्छे तरीके से गल गया है। तो इसमें हम डाल देंगे एक छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च और इसे मिला देंगे और ऐड कर देंगे कटी हुई Palak. और मसाले में इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे।
तो देखिए हमारे पालक में मसाला अच्छे तरीके से मिक्स हो गया है। इसे हम ढक के एक से दो मिनट पकाएँगे। तो देखिए दो मिनट बाद हमारा पालक अच्छे तरीके से सॉफ्ट हो गया है और इसे हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में और ठंडा करके इसका हम पेस्ट बना लेंगे। तो देखिए हमारा पेस्ट बन के तैयार हो गया है। तो कढ़ाई गर्म हो गई है, इसमें हम डालेंगे तेल। और हमारा तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा तो इसमें हम डाल देंगे जीरा और दो लाल मिर्च। और जो हमने पेस्ट बना के रखा था उसे हम डाल देंगे। और इसे कंटिन्यू चलाते हुए हम पका लेंगे। फ्रेंड्स, इसे हमें तब तक ऐसे ही चलाते रहना है जब तक कि हमारे पालक में से अच्छे तरीके से तेल नहीं छोड़ देता है। इसे हम चलाते रहेंगे। तो देखिए हमारे पालक में अच्छे तरीके से तेल छोड़ दिया है और इसमें हम ऐड कर देंगे गरम मसाला और आधी छोटी चम्मच चीनी और इसे हम चला देंगे और ऐड कर देंगे पानी। पानी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा डाल सकते हैं। इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे।
और इसे हम हाई फ्लेम पे ही पकाएँगे। तो देखिए हमारे सब्ज़ी में अच्छे से उबाल आ गया है। इसे पाँच से सात मिनट हम ऐसे ही पकाएँगे। तो पाँच से सात मिनट हो गया है, इसमें हम ऐड कर देंगे एक छोटी चम्मच कसूरी मेथी और इसे चला देंगे। तो इसमें हम ऐड कर देंगे paneer. फ्रेंड्स, हमने paneer को फ्राई करके नहीं लिया है, अगर आप चाहें तो हल्का सा फ्राई करके भी डाल सकते हैं। तो एक से दो मिनट इसे हम और पकने देंगे और हमारा Palak paneer बनके तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। Thank you.